अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, उस घंटी की बटन भी दबाइए।
जब सूरज निकला, सेम और उसके दोस्तों ने धीरे धीरे अपनी आंखें खोली। वे दूसरे दिनों की तुलना में उस दिन बहुत खुश थे। उन्हें लगा कि वे दूसरों की मदद करने के लिए पैदा हुए हैं। उन्होंने अपने दिन की शुरुआत खुशी खुशी शुरू किया। जैसे ही वे कुछ देर चलने लगे, उन्होंने देखा कि यात्रा की शुरुआत में जो घर था वो मौजूद थे। उनकी इच्छाधारी सोच थी, हम वहाँ क्यों नहीं जा सकते? हम इस घर से दोस्त बन गए हैं ना? वे अंदर गए और उस झूले की ओर देखा जिससे वे भाग निकले थे। लेकिन झूला बुरा और उपेक्षित लग रहा था। कहाँ है वो बुढ़िया? क्या उसने इस झूले से खाना नहीं बनाया? वे सोचा और बूढ़े औरत को कोने में पड़ा देखा। वो बाहर से सेम और लकड़ी खरीदने और खाना बनाने के लिए अच्छे हालत में नहीं थे। क्या अफसोस है, हम उसकी वजह से ही दोस्त बन गए हैं। अब वो बिस्तर पर है। ये सच है। मुझे लगता है कि वो बीमार है। मुझे नहीं लगता कि वो बाहर जा सकती है। क्या हम उसकी मदद कर सकते हैं? मुझे लगता है कि हम कर सकते हैं। मैं तुम्हें बहुत सारी सेम दूंगा, तुम बहुत सारी घास दो। चिंगारी बुझने वाली आग दे, बूढ़ी औरत उसके लिए खाना बनाएगी। ये सुनकर वे बहुत खुश हुए। वे बूढ़ी औरत के पास गए और इस घर से निकलने की बात हुई सब घटनाओं को बताया और उन्होंने उनसे कहा कि वे उसकी मदद करने जा रहे हैं। बुढ़िया उत्साहित थी। उसने सोचा कि भगवान ने इस बुढ़ापे में उसके लिए ये वरदान भेजा है। ये सोचकर धन्यवाद दिया। उन्होंने घास और चिंगारी की मदद से सेम को पकाया और खा लिया। भले ही उन्होंने इस शहर में कई लोगों की मदद की है, लेकिन वे उस महिला की मदद करने के लिए संतुष्ट थे। मुझ पर अपनी प्रतिभा बर्बाद मत करो। तुम्हें कई जगहों पर जाना चाहिए और कई लोगों की मदद करनी चाहिए, बुढ़िया ने कहा। ये सुनकर उन्हें भी सही लगा। दोस्तों, क्या हम अपनी यात्रा शुरू कर सकते हैं? ये बोलकर उन्होंने फिर से अपनी यात्रा शुरू की।
अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, उस घंटी की बटन भी दबाइए।